एक दिन बच्चों ने पिकनिक जाने की बात कही, ये सुनते ही अंकिता की रूह काप गई, क्योंकि उसे एक पुराना किस्ता याद आ गया था, ये बात तब की है जब अंकिता दस्वी क्लास में पढ़ रही थी, एक दिन टीचर ने पिकनिक का प्लान बनाया, अपने सभी दोस्तों के साथ अंकिता ने भी जाने के लिए हां कर दी, पिकनिक पर जाना था पावागर, पूरा स्कूल पिकनिक जा रहा था, इसलिए करीब 30 बस सभी बच्चों को ले जाने के लिए तयार थी, अंकिता अपने दोस्तों के साथ सबसे पीछे वाली बस में बै का था, ड्राइवर गाड़ी से बाहर निकला तो उसे पता चला कि टायर फट गया है, ड्राइवर ने सब से कहा कि बस का टायर बदलने में करीब दो घंटे लगेंगे, आप सब नीचे उतर जाईए, मैं इसे बदल देता हूँ, आप लोग पास के धाबे में जा सकते हैं, वह एक बुढ़ा ब्यक्ति चाय बना रहा था, इतनी रात को धाबा खुला हुआ, और किसी इंसान को चाय बनाते देख सब को हैरानी हुई, उस बुढ़े इंसान ने कहा, आप सब चाय पी लीजिए, यहां अक्सर लोगों की गाड़ी खराब हो जाती है, इसलिए मैं भी अप पीते हुए अंकिता की आँखे एकदम धाबे की चट की तरब गई, अंकिता ने एक औरत को सफेद रंग की शाड़ी में खुले बाल लहराते हुए देखा, तेर बाद वो जोर जोर से हसने लगी, भले ही हसने की आवाज किसी को सुनाई नहीं दे रही थी, लेकिन अंकिता ने उसे मुझ खोल कर हसते हुए देखा था, ये सब देखकर अंकिता ने डर के मारे आखे नीचे जुका ली, कापते हुए किसी तरह से अंकिता ने चाय दुबारा पीना सुर ही किया था कि उसी वक्त जोर जोर से किसी के चिलाने की आवाज जंकल की ओर से आई, धाबे में बैठे वे सभी बच्चे और टीचर उस आवाज को सुनकर डर गए, सब को डरा हुआ देखकर उस पूरे इंसान ने कहा कि मैं देखकर आता हूं क्या हुआ है, आप लोग यही बैठे रहो, इतना कहकर वो आवाज की तरफ बढ़ गया, तभी एक लड़की को खुन की तर खरा हो गई, उसी समय एक टीचर ने कहा कि तुम सब आग जलाओ और उसके बगल में बैठ जाओ, सब ने मिलकर आग जलाई और गोल घेरा करके बैठ गए, टीचर ने सकत लहजे में सब से कह दिया कि अकेले कोई कहीं नहीं जाएगा, वैसे भी सब इतना डरे हुए थे कि अकेले कहीं जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी, आग के पास बैठे बैठे तीन बजे, तब कहीं जाकर वो बुरा इंसान जंगल से लट कर आया, सब की तरब देखा और कहा कि उस चीक को सब भूल जाना, नहीं तो जीना मुश्किल हो जाएगा, इतना कहे कर वो धाबे के अंदर चला गया, तब ही ड्राइबर भी टायर बदल कर बस लेकर धाबे के पास पहुंचा, सभी लोग भगवान का नाम लेते हुए उस बस में बैठे गए, टीचर ने बस में बैठी हुई, टीचर ने बस में बैठते ही सब को कहा कि कोई एक दूसरे से बात नहीं करेगा सीथे बस हो जाओ, टीचर की बात सुनकर सब बस में ही सो गए, उसके बाद पिकनिक स्टॉप पर पहुंचे और करीब एक हफते बाद घूम कर आ गए, पिकनिक में किसी ने दूसरे बस के बच्चों से उस रात के बारे में कुछ नहीं का, क्योंकि टीचर ने मना किया, ले जो को पिकनिक भेजने सुस्टर लगने लगा, बीती घटनों को भूल जाना ही अच्छा है, नहीं तो दीवन भर घटना ड़ाती रहती है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, आपको एक नई वीडियो में नई स्टोरी के साथ, अगर वीडियो आपको कान आपको एको पसंदा